सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। तो जैसे कि bgmi में अभी ए वन रॉयल पास चल रहा है और उसमें आपको अभी week3 के मिशन दिखने शुरू हो चुके होंगे। तो ये जो सारे मिशन दिख रहे हैं ये आपको कैसे समझ के कंप्लीट करने हैं मैं आपको यही बताऊंगा इस वीडियो में। तो स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर लेना और शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो जैसे इस वाले वीक में आपको एक मिशन दिख रहा होगा, finish 5 enemies with M249 in classic mode. तो इसके लिए आपको कौन से मोड में कौन सा मैप लगाना है ये समझ में नहीं आ रहा है, तो मैं बता देता हूँ। सबसे पहले आपको जाना है लॉबी में, वहाँ पे मैप सेलेक्ट करने वाले ऑप्शन पे जाना है, जिसमें आपको दो मोड दिखेंगे, रैंक्ड और अनरैंक्ड। तो सबसे पहले तो यही क्वेश्चन आता है कि कौन से मोड में आपको मैच खेलना है। तो जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है इन CLASSIC MODE, तो इसका मतलब है आपको ध्यान रखना है कि आप सिर्फ CLASSIC MODE में ही मैच लगाओ, वरना ये वाला मिशन कंप्लीट नहीं होगा। जिसका मतलब है आप रैंक्ड और अनरैंक्ड दोनों में ही मैचेस खेल सकते हो। अब यहाँ पे बात आती है कि आपको कौन सा मैप लगाना है। तो मैप के लिए आपको सबसे पहले देखना है कि मिशन में कोई मैप का नाम तो नहीं लिखा हुआ, क्योंकि यहाँ पर ही मिशन में बता दिया जाएगा कि आपको कौन से मैप में कंप्लीट करना है। अगर नहीं बताया जा रहा है तो आप कोई सा भी मैप लगा सकते हो CLASSIC MODE के अंदर, चाहे वो एरेंगल, मिरामार, सैनोक, विकेंडी या कोई सा भी मैप हो। बट यहाँ पे कंडीशन ये आती है कि आप CLASSIC MODE के अंदर आने वाला ही एक मैप लगाओ। तो जैसे मैंने यहाँ पर ड्रैगन बॉल सुपर मोड में लिविक मैप लगाया है, तो आपको प्लेन में एंटर होते ही किसी भी लोकेशन पर उतर जाना है। और जैसे मैं यहाँ पर हॉट ड्रॉप कर रहा हूँ तो मुझे यहाँ पर m249 तो ईजिली मिली गई है। और अगर आप सेफ लोकेशन पर उतरते हो तो आपको भी m249 ही ढूंढनी है सबसे पहले, जो कि कुछ ऐसी दिखती है। और ये एक मशीन गन है जिसमें आपको 75 गोली मिलेगी। तो ये आपको आसानी से तो ऐसे मिलने नहीं वाली, बट थोड़ी बिल्डिंग्स पे सर्च करोगे तो ज़रूर मिल जाएगी। अब आपको जैसे ये गन मिले तो आपको गाड़ी लेके तुरंत बॉट ढूंढने निकल जाना है। और जैसे ही आपको बॉट मिलता है तो ध्यान रखना आपको सिर्फ उसे m249 से ही मारना है, जिससे कि आपका मिशन कंप्लीट हो। और अगर आप हॉट ड्रॉप वाले प्लेयर हो तो आपको m249 तो इजीली मिल ही जाएगी। और जैसे हॉट ड्रॉप वाली लोकेशन पर उतर रहे हो तो एनिमी तो मिलने ही वाले हैं, और फिर बस आपको एनिमी से फाइट लेते हुए m249 ही यूज़ करनी है, जैसे कि मिशन में लिखा हुआ है। और यहाँ पे आप एक और काम कर सकते हो कि आप किसी के नॉक हुए बंदे को भी फिनिश कर सकते हो, क्योंकि मिशन में ये भी लिखा हुआ है finish 5 enemies, जिसका मतलब है आपको ये ज़रूरत नहीं है कि आप m249 से ही नॉक करो एनिमी को और m249 से ही मारो। आप सिर्फ m249 से मार के ये मिशन पूरा कर सकते हो। अब जैसे यहाँ पर मेरे 1 किलो हो चुका है, मुझे यहाँ पर 4 और मारने हैं और मेरा मिशन कंप्लीट हो जाएगा। और एक और बात, यहाँ मिशन पे आपको येलो कलर में friendbonus लिखा हुआ दिख रहा होगा, तो इसका मतलब है इससे आपके टीममेट ने अगर rp ले रखी है और आपके साथ अगर वो मैच में है तो अगर आप ये मिशन कंप्लीट करोगे तो आपको 30 rp पॉइंट एक्स्ट्रा मिल जाएंगे।
और ऐसे ही अगर आपके साथ दो टीममेट हैं Rp वाले तो आपको 60 और तीन टीममेट हैं तो 90 पॉइंट्स आपको ईजिली मिल जाएंगे। बेसिकली इसका ये मतलब है कि आपका कोई भी Rp वाला फ्रेंड अगर आपके साथ खेल रहा है और उसके पास भी m249 है और वो जब एनिमी को फिनिश देगा तो आपको फ्री में 30 rppoints मिल जाएंगे और ऐसे आपका मिशन भी कंप्लीट हो जाएगा बिल्कुल ईजिली। और अगर ये इन्फो आपको हेल्पफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में bgmi के नए अपडेट और tipsandtricks के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।